तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
तो भाई हम कह रहे हैं जिस तरह से अपन ने सेंटर ऑफ मास डिफाइन करा, राइट, इस तरह से हमने सेंटर ऑफ मास का पोजीशन वेक्टर डिफाइन करा है ना, MIRE vector by M। तो वर्मा सर कह रहे हैं भाई suppose we define centre of charge as this. जिस तरह से अपन ने सेंटर ऑफ मास डिफाइन करा बिल्कुल उसी तरीके से हम सेंटर of charge define करते हैं। अगर बस मास की जगह हमने क्या रख दिया, चार्ज। मान लो यहाँ पे बहुत सारे चार्जेस हैं, सबके पोजीशन वेक्टर निकाले और ये इक्वेशन लगा के हमने सेंटर of charge निकाल लिया। Where represents the ith charge, I and Q is the total charge of the system. Obvious सी बात है ना, जैसे ये टोटल मास था यहाँ पे, ये टोटल चार्ज है ऑब्वियसली, है ना। हाँ, तो ये टोटल चार्ज है तुम्हारा, ठीक है भैया ना। तो उन्होंने सेंटर of charge का फॉर्मूला लिख दिया। सेंटर of charge को अपन ऐसे डिफाइन कर देते हैं, सेंटर of charge COQ लिख देते हैं ना, समझ जाओगे तुम, सेंटर of charge. तो ये क्या हो गया भाई, समेशन है ना, QIRI vector divided by total charge. Total charge को अपन ने कैपिटल Q लिख दिया, ठीक। समेशन मतलब जितने भी पार्टिकल उन सबका ऐड करो। तो बिल्कुल जैसे सेंटर ऑफ मास डिफाइन करता है वैसे हमने सेंटर of charge डिफाइन कर दिया। पहला क्वेश्चन, इसके तीन पार्ट है, एक एक करके अपन डिस्कस करेंगे, तीनों ही बहुत इंटरेस्टिंग है, तीनों ही पार्ट बहुत इंटरेस्टिंग है इसमें। पहला पार्ट है, can the centre of charge of a two charge system be outside the line segment joining the charges. देखो इसको समझते हैं क्यों है। मान लो अगर दो मासेस हैं, लेट से ये दो मासेस हैं m1, लो मान लो m और 2m मान लो, है ना। तो हमको पता है इनका सेंटर ऑफ मास कहीं यहाँ पे आता है और अपन ने वो डिस्टेंस भी निकाला हुआ है। अगर इनके बीच का डिस्टेंस लेट से d है तो ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा तुम्हारा 2d/3 और ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा d/3। ये सबने करे होंगे ये क्वेश्चन, है ना, टू पार्टिकल सिस्टम, है ना। तो क्या होता है, दो मास पार्टिकल का जो सेंटर ऑफ मास होता है वो हमेशा उनके बीच में आता है। तो क्वेश्चन उठा क्या, क्योंकि चार्ज अपन ने सेंटर of charge भी बिल्कुल सिमिलर वे में डिफाइन करा है, तो क्या उसी तरीके से मैं कह सकता हूं, तो क्या उसी तरीके से मैं कह सकता हूं अगर यहाँ पे मैं एक चार्ज रख दूं Q और यहाँ पे एक चार्ज रख दूं मैं लेट से 2Q, है ना, तो क्या मैं कह सकता हूं इनका सेंटर of charge बीच में आएगा? हाँ, इस केस में तो आएगा, बट यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा है can the centre of charge of a two system be outside the line segment joining the charges, answer is yes. तुम कहोगे सर कैसे, जब हमने मैथमेटिकली बिल्कुल सेम डिफाइन करा है तो बाहर कैसे जा सकता है? इस केस में नहीं जा सकता। पर मान लो एक चार्ज को मैं नेगेटिव ले लूं, फर्क है सेंटर of charge और मास में थोड़ा सा फर्क है भाई। मास कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, चार्ज नेगेटिव हो सकता है। तो हमको ना मल्टी डायरेक्शन में सोचना होता है, जब हम when we are doing question for short answers, हमको मल्टी डायरेक्शन में सोचना होता है, हर एक पॉसिबिलिटी हमको कंसीडर करनी होती है। चार्ज can be negative, और अगर चार्ज नेगेटिव हो गया तो चलो निकालते हैं, आ जाओ इसका निकाल देते देखते हैं। मान लो ये ओरिजिन है, ये x equal to 0 मान लो, लो अभी अभी दिख जाएगा, I think जिनको नहीं दिख रहा अभी दिख जाएगा। लगाओ सेंटर of charge निकालो, इसका क्या आएगा। तो सेंटर of charge का एक्स कोऑर्डिनेट निकालते हैं, सेंटर of charge का, अरे COM जैसे सेंटर ऑफ मास होता था वैसे सेंटर of charge लिख दिया COQ। तो m1 x1 है ना, m1 नहीं सॉरी Q1, Q1 कितना है बताओ, फॉर्मूला ये होगा Q1 x1 plus Q2 x2 divided by Q1 plus Q2 total charge. जैसे सेंटर ऑफ मास निकालते थे, Q1 कितना है तुम्हारा माइनस Q, ये कितना है, एक्स कोऑर्डिनेट एक्स है, 0 है क्योंकि ओरिजिन पे रखा है, plus 2q, q2 is 2q, इसका कोऑर्डिनेट कितना है, डिस्टेंस d बोला है, तो इसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा d, 0, है ना, वाई कोऑर्डिनेट 0 है, डिवाइडेड बाई टोटल चार्ज, तो minus q plus 2q is minus 2q, minus q plus 2q is q, है ना, q आ गया। तो देखो ये वाला टर्म तो 0 हो गया, तो ये क्या आ रहा है तुम्हारा 2q d by q, 2d, मतलब तुम्हारा सेंटर ऑफ मास यहां पे आ रहा है, इन दोनों के बीच में नहीं आ रहा, वो इधर पे आ रहा है। This is the centre of charge, इन दोनों चार्जेस का सेंटर of charge इसके बाहर आ रहा है। मतलब मासेस में अपन ने जो पढ़ा था, अपन ने मास के केस में क्या पढ़ा था कि जरूरी नहीं है वहां पे मास हो, वो क्वेश्चन जो अभी करे थे, पर सेंटर ऑफ मास बाउंड्री के अंदर आएगा। पर सेंटर of charge के केस में हम ये नहीं कह सकते, सेंटर of charge के केस में सेंटर of charge बाउंड्री के बाहर भी जा सकता है। अगर मान लो दोनों चार्जेस प्रेजेंट है, पॉजिटिव या नेगेटिव, तो वो बाहर भी जा सकता है। अगर सारे पॉजिटिव चार्ज हैं तो फिर वो सेंटर ऑफ मास की तरह बिहेव करेगा, centre of charge will always be inside the boundary of charges. अगर सारे नेगेटिव चार्ज हैं तो भी सेंटर of charge तुम्हारा बाउंड्री के अंदर आएगा, पर कुछ पॉजिटिव कुछ नेगेटिव है तो फिर वो बाउंड्री के बाहर भी जा सकता है, डिपेंडिंग ऑन the magnitude. जैसे इनकी बाउंड्री ये थी पर सेंटर of charge बाहर पहुंच गया, तो आंसर is yes. तो बहुत सोचने वाला क्वेश्चन है। I am very sure तुम में से कई लोगों ने ये सोच लिया होगा, कई लोगों को समझ में भी नहीं आया होगा सर ऐसे ऐसे आसान आसान क्वेश्चन क्यों दे रखे हैं। नहीं भाई, बहुत सोचने की क्वेश्चन है ये।